सांख्य एवं योगदर्शन पुस्तक पंडित श्री राम शर्मा आचार्य एवं माता भगवती देवी शर्मा द्वारा रचित। ऑडियो पंद्रह। सत्तर। विशेषा विशेषालिंगम मात्रालिंगम गुण पवारिणी। सूत्रार्थ विशेषा विशेष आलिंगम मात्रालिंगम विशेष अविशेष लिंग मात्र और अलिंग ये चार गुण परवाणी सत्वादी गुणों के भेद परिणाम है। व्याख्या, सत्व, रजस एवं तमस गुणों की ये चार विशेष अविशेष लिंग मात्र तथा अलिंग अवस्थाएँ परिणाम कही गई हैं। इनका क्रमशः विवेचन इस प्रकार है। एक, विशेष। पाँच स्थूल महाभूत पृथ्वी, आकाश, जल, अग्नि एवं वायु, इसके साथ ही पाँच ज्ञानेन्द्रियाँ, स्रोत, तक्व, नेत्र, जिह्वा, नासिका एवं पाँच कर्मेंद्रियाँ, वाक, हस्त, पाद, वायु, गुदा, उपस्थ, लिंग तथा मन। इस प्रकार से ये सभी सोलह घटक सत्व, रजस, तमस, त्रिगुणों के विशेष परिणाम हैं। त्रिगुणों के विशेष धर्मों की अभिव्यक्ति इन्हीं के द्वारा होती है, इस कारण इन्हें विशेष कहा गया है। त्रिगुणों के सुख, दुख, मोह आदि जो विशेष धर्म हैं, वे शांत, मूढ़ एवं घोर रूप में इन्हीं में विद्यमान रहते हैं। दो, अविशेष। शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध, इन पाँच तंत्र मात्राओं को ही सूक्ष्म महाभूत भी कहते हैं। ये तंत्र मात्राएँ स्थूल पंच महाभूतों, आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी की कारणभूता है तथा छठा अहंकार है जो मन एवं इंद्रियों का कारण है। इन्हीं का नाम अविशेष है। इनका स्वरूप इंद्रिय गोचर न होने से भी इन्हें अविशेष कहा जाता है। तीन, लिंग मात्र। ऊपर वर्णित बाईस तत्वों का कारणभूत जो महत्व है उसे ही लिंग मात्र के नाम से जाना जाता है। इसकी प्राप्ति केवल सत्ता मात्र से ही होती है, इसलिए इसे लिंग मात्र कहा जाता है। कठोपनिषद एक बटा तीन बटा दस और गीता तेरह बटा पाँच में इसका वर्णन बुद्धि के नाम से किया गया है। चार, अलिंग। मूल प्रकृति अर्थात सत्ववादी गुणों की साम्यावस्था को अलिंग कहा गया है। महत्व इसका प्रथम परिणाम कार्य है। कंठ एक बटा तीन बटा ग्यारह एवं गीता तेरह बटा पाँच में इसका उल्लेख अव्यक्त के नाम से मिलता है। साम्य अवस्था को प्राप्त हुए गुणों के स्वरूप की अप्रकट होने से अभिव्यक्ति संभव नहीं, अतः यह प्रकृति को प्रकट न होने के कारण अलिंग नाम से अभिहित किया गया है। यहाँ दृष्टा के स्वरूप का वर्णन किया जा रहा है।
इकहत्तर। दृष्टा दृश्य मात्रा शुद्धो अपि प्रत्यानुपश्य। सूत्रार्थ, दृश्य मात्रा चेतन मात्रा ज्ञान स्वरूप आत्मा, दृष्टा दृष्टा पुरुष शुद्ध अपि यद्यपि स्वभाव से सर्वथा शुद्ध विकार रहित है तो भी प्रत्यानुपुंस बुद्धि के संबंध से बुद्धि वृत्ति के अनुरूप दृष्टिपात करने वाला है। व्याख्या, वस्तुतः दृष्टा आत्मा चेतन मात्र दिव्य ज्ञान स्वरूप सदैव शुद्ध एवं विकार रहित, कुटस्थ एवं संगर रहित। वास्तव में दृष्टा पुरुष धर्म विहीन ज्योति स्वरूप दीप शिखा के सदृश नित्य विभु कल्याणकारी रस स्वरूप है, परंतु फिर भी इसका संबंध प्रकृति दृश्य के साथ अनादि सिद्ध अविद्या द्वारा माना जाता है। जब तक उस अविद्या के नाश द्वारा यह प्रकृति से अलग हटकर अपने यथार्थ स्वरूप में अवस्थित नहीं हो जाता, तब तक बुद्धि के साथ ऐक्य भाव को प्राप्त हुआ सा बुद्धि की वृत्तियों का अवलोकन करता रहता है। तब जब तक उनका अवलोकन करता है, तभी तक इसकी दृष्टा पुरुष की संज्ञा है। दृश्य का संबंध न रहने पर पुनः दृष्टा नहीं रहता और तब यह केवल चेतन मात्र ज्ञान स्वरूप शुद्ध एवं विकार रहित रह जाता है। बहत्तर। तदर्थ एवं दृश्यात्मा। सूत्रार्थ, दृश्य उक्त दृश्य का आत्मा स्वरूप तदर्थ एवं उस दृष्टा के लिए ही है। व्याख्या, पूर्व में वर्णित दृश्य का स्वरूप दृष्टा पुरुष को भोग एवं अपवर्ग मोक्ष प्रदान करने के लिए है। इस तरह से पुरुष का उद्देश्य सिद्ध करने हेतु ही दृश्य है। इसी में दृश्य की सार्थकता निहित है। सूत्रकार ने इसी पाद के अठारहवें सूत्र में दृश्य प्रकृति के स्वरूप भेद का उल्लेख करते समय भी उक्त भाव प्रतिपादित किया है। तिहत्तर। कृतार्थ प्रति नष्टमम अपन्यष्टम तदान साधारणतम तत्वा। सूत्रार्थ, कृतार्थ प्रति जिसका भोग एवं मोक्ष रूप कार्य संपन्न कर दिया, उस दृष्टा पुरुष के लिए नष्टम विनाश को प्राप्त हुई अपि भी वह प्रकृति अनष्टम नष्ट नहीं होती। तत् अनसाधारणात्वम, क्योंकि दूसरों के लिए भी वह समान है।
व्याख्या, दृश्य प्रकृति का उद्देश्य किसी एक जीवात्मा के लिए भोग एवं मोक्ष प्राप्त करना नहीं है। वह तो समस्त जीवात्माओं के लिए एक जैसी अर्थात समान है। अतः प्रकृति जिसका कार्य संपन्न कर चुकी है, उस मुक्त आत्मा के लिए उसकी ज़रूरत न पड़ने के कारण यद्यपि वह उसके लिए विनिष्ट हो जाती है, किंतु फिर भी अन्य समस्त जीवात्माओं को भोग एवं मोक्ष लाभ करना तो शेष ही है। अतः दृश्य का पूर्ण रूपेण विनाश कभी नहीं होता, वह प्रकृति हमेशा उपस्थित रहती है। इससे यह प्रकट होता है कि दृश्य प्रकृति परिणामी होते हुए भी अनादि एवं नित्य शाश्वत है। यहाँ जो मुक्त हुए आत्मा के लिए उसका विनाश होना कहा गया है, वह भी अदृश्य होना ही कहा गया है, क्योंकि योग के सिद्धांत से भी किसी वस्तु पदार्थ का पूर्णतः अभाव विनाश होना नहीं स्वीकार किया गया है। यहाँ संयोग के स्वरूप का वर्णन किया जा रहा है। चौहत्तर। स्व स्व मी सक्तो स्वरूपोल बंधित हेतु संयोग। सूत्रार्थ स्व स्वामी शक्तो स्वशक्ति दृश्य प्रकृति और स्वामी शक्ति दृष्टा पुरुष इन दोनों के स्वरूपोलोभित हेतु स्वरूप की प्राप्ति का जो हेतु है वह संयोग संयोग है। व्याख्या, इस सूत्र में सूत्रकार ने रचित चित्त एवं समस्त जड़ दृश्य प्रकृति इन दोनों की दृष्टा पुरुष के अधिकृत पदार्थ कहा है तथा पुरुष को इन दोनों का अधिष्ठाता बतलाया है। स्वशक्ति दृश्य के स्वरूप की उपलब्धि तथा स्वामी शक्ति दृष्टा पुरुष के स्वरूप की उपलब्धि जो मोक्ष रूप है, उन दोनों के स्वरूप की प्राप्ति का हेतु ही संयोग है। स्वशक्ति दृश्य संप्रज्ञात दृश्य प्रकृति संप्रज्ञात समाधि द्वारा स्वामी शक्ति असंप्रज्ञात समाधि द्वारा प्राप्त की जाती है। दृश्य प्रकृति और दृष्टा पुरुष का आसक्ति पूर्वक भोगत्व एवं भोगित्व भाव से जो संबंध है, उसे ही संयोग कहा गया है। सत्तरवें सूत्र में संयोग को हे कहा गया है। यहाँ इस सूत्र में उपयुक्त वर्णित संयोग के कारण उल्लेख करते हैं। पचहत्तर। तस्य हेतुर विद्या। सूत्रार्थ, तस्य इस दृश्य एवं दृष्टा के परस्पर संयोग का हेतु हेतु कारण अविद्या अविद्या ही है।
व्याख्या, साधन पार्व पाद के पूर्व सूत्र दो बटा चार पाँच में वर्णित अविद्या ही इस संयोग का मूल कारण है। अर्थात उस दृश्य प्रकृति एवं दृष्टा पुरुष के परस्पर संयोग के कारण ही अनित्य, नित्य, अशुद्ध, शुद्ध, अनात्मा, आत्मा रूप में प्रतीत होता है। अज्ञानता के कारण ही आत्मा और चित्त में समरूपता दिखाई पड़ती है तथा चित्त के सुख दुख एवं मोह रूपी वृत्तियों का दृष्टा पुरुष में अध्यारोप एक वस्तु के गुण धर्म को भ्रमवश अन्य वस्तु में आरोपित करना अर्थात मिथ्या ज्ञान हो जाता है। ये वृत्तियाँ ही अज्ञानता के कारण संसार रूपी भवसागर में भ्रमाती रहती हैं, अर्थात जीवात्मा बारंबार आवागमन के चक्र में भ्रमण करता रहता है। सदविवेक की प्राप्ति होने पर ही यह विद्या अविद्या रूप में दग्ध बीज भाव प्राप्त कर लेता है। जीवात्मा में अविद्या का संस्कार जब तक स्थित रहता है, तब तक गमनागमन के बंधन से मुक्त नहीं होता। अविद्या के हटते ही कैवल्य मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। दृष्टा पुरुष का जो यह जड़ दृश्य प्रकृति के साथ संबंध है, यह अनादि सिद्ध अविद्या द्वारा ही है, यह वास्तविक नहीं है। यथार्थ ज्ञान के प्रकट होते ही अविद्या रूपी अज्ञानता का समापन हो जाता है तथा उसके पश्चात कोई उद्देश्य विशेष के ना रहने पर वह ज्ञान भी दृष्टा भाव समाप्त हो जाता है और आत्मा केवल्य को प्राप्त कर लेती है। छिहत्तर। तद्भाव संयोगा भावे हानम तदृश्य केवलम। सूत्रार्थ तद्भावात उस अविद्या के अभाव से संयोगाभाव संयोग का अभाव हो जाता है। यही हानम हान का पुनर्जन्मादि भविष्य में आने वाले दुखों का अत्यंत अभाव है तथा तत् वही दृश्य चेतन आत्मा का कैवल्य कैवल्य है। व्याख्या, यहाँ इस सूत्र में अविद्या के कारण रूप संयोग के अभाव से प्रकट होने वाले सर्वार्थ दुखनाशक रूप हान का वर्णन करते हुए सूत्रकार कहते हैं कि उस अविद्या के अभाव में संयोग का अभाव हो जाता है, इसे ही हान कहते हैं। हान अर्थात पूर्ण जन्म आदि भविष्य में आने वाले दुखों का अभाव ही चेतन दृष्टा पुरुष का कैवल्य है। वास्तविक पूर्ण शुद्ध ज्ञान की प्राप्ति होते ही दृश्य प्रकृति दृष्टा पुरुष के स्वरूप का साक्षात्कार हो जाता है। सत्य यथार्थ ज्ञान का साक्षात्कार होते ही अविद्या का शमन हो जाता है। अविद्या के अभाव में संयोग का अभाव हो जाता है। संयोग का अभाव ही हान है, क्योंकि दृश्य प्रकृति का संयोग ही दुख स्वरूप है। जब दृष्टा पुरुष दृश्य प्रकृति से पृथक हो जाता है, तब वह भोग रहित हो जाता है। जब तक दोनों का एक साथ संयुक्त रहते हैं, तभी तक भोगों से दुख होता रहता है। अलग होते ही वह दुखों से रहित हो जाता है। हान अर्थात समूल दुख नाश को ही शाश्वत ज्ञान कैवल्य मोक्ष कहा गया है। सतहत्तर। विवेक ख्यातिर विप्लवा हानोपाया। सूत्रार्थ अप अविप्लावा निश्चल और निर्दोष। विवेक ख्याति विवेक ज्ञान हानोपाया उक्त हान का उपाय है। व्याख्या, जिस यथार्थ ज्ञान के द्वारा प्रकृति और उसके कार्य, बुद्धि, अहंकार, इंद्रियाँ एवं शरीर आदि से आत्मा सर्वथा पृथक और असंग है, यह बोध होता है, उस आत्मा का उक्त पदार्थों के साथ किसी भी प्रकार का संबंध नहीं है। इस प्रकार पुरुष के स्वरूप का वास्तविक ज्ञान हो जाने से जब दृश्य और दृष्टा स्वरूप का पृथक पृथक वास्तविक ज्ञान हो जाता है, तब इसी ज्ञान के मनीषियों ने विवेकाख्याति या विवेक ज्ञान कहा है। यह श्रेष्ठ ज्ञान वेद शास्त्र के पठन पाठन द्वारा, विद्वान जनों के आप्त वचनों द्वारा तथा अनुमान प्रमाण आदि के द्वारा प्रकट होता है। किंतु वह परोक्ष ज्ञान अनादिकाल के अविद्या से उत्पन्न क्लेशों का पूर्ण रूपेण मूल सहित नाश नहीं कर सकता, क्योंकि अज्ञान जनित व्युत्थान के संस्कार बीज रूप में स्थित रहते हैं तथा रजस एवं तमस वृत्तियों का प्रकटीकरण होता रहता है। इन वृत्तियों का प्राकट्य ही विप्लव अथवा विच्छेद कहा गया है। जिस ज्ञान के विप्लव या विच्छेद हो, वह हान का उपाय नहीं है। अतः विवेक ख्याति के प्राप्ति तब होती है जब दीर्घ काल तक सतत नियमित क्रिया, कर्म, योग से, अनुष्ठान आदि से, तत्व ज्ञान से, अविद्यादि विरोधी ज्ञान से, अभ्यास, वैराग्य द्वारा पूर्ण रूप से परिपक्व हो जाता है और समाधि द्वारा उसका बोध कर लिया जाता है। ऐसे उस श्रेष्ठ ज्ञान को अपेक्षा अपरोक्ष ज्ञान कहा गया है। जब अविद्या विकारों का इस श्रेष्ठ ज्ञान के द्वारा नाश हो जाता है तथा चित्त कर्तव्य एवं भोग आदि के अभिमान से रहित एवं गुणों की वृत्तियों से रहित हो जाता है, तब सत्वगुणी प्रकाश से चित्त में चेतना का आलोक पड़ता है। इसी से चित्त में चैतन्यता की अनुभूति होती है। चित्त में पृथक उसका बोध होने लगता है। यद्यपि साक्षात्कार चित्त द्वारा ही होता है, किंतु सत्वगुणी वृत्ति के होने तथा दीर्घ काल के अभ्यास द्वारा विवेक ज्ञान के पूर्ण शुद्ध एवं प्रखर होते ही अविद्या आदि ज्ञान दग्ध बीज के सदृश प्रकट होने में असमर्थ हो जाता है। यही विवेक ज्ञान या विवेक ख्याति हान की प्राप्ति का माध्यम है तथा यही कैवल्य की प्राप्ति का एकमात्र उपाय है।